नमस्कार, capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। ब्रेकिंग नाउ में बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को हाईकोर्ट से जमानत मिल गई है। पिछले पांच महीने से वो जेल में बंद थे, लेकिन राहत की खबर आज सामने आई है कि झारखंड के हाईकोर्ट ने हेमंत सोरेन को जमानत दे दी है। हालांकि जमानत मिलने के तुरंत बाद ईडी ने सुप्रीम कोर्ट का रुख कर लिया है, तो देखना दिलचस्प होगा कि हेमंत सोरेन जेल से बाहर आते हैं या नहीं, लेकिन हाईकोर्ट ने बड़ी राहत दी है। तो आज क्या कुछ हुआ है हाईकोर्ट में, तमाम बड़ी अपडेट के साथ मेरे साथ न्यूज रूम से जुड़े हुए हैं capital TV के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। सर, कैसे इनको जमानत मिल गई, हाईकोर्ट ने आखिर क्यों जमानत दे दी?
देखिए, इनके वकील कौन थे? कपिल सिब्बल। कपिल सिब्बल ने पिछले दिनों जब यह फैसला सुरक्षित रखा गया था, तेरह जून तक हेमंत सोरेन की जमानत पर सुनवाई पूरी हो चुकी थी और आज अट्ठाईस जून है, यानी कि लगभग पंद्रह दिन तक जज साहब है जो इस फैसले को सुरक्षित रखे रहे, उस पर विचार करते रहे। और इस विचार के बीच एक ट्वीट आता है और प्रेस में कुछ बातें होती है और जो कपिल सिब्बल आरोप लगाते हैं जुडिशियरी के ऊपर, वो कहते हैं कि देखिए बी एस येदियुरप्पा को जो गिरफ्तारी से पहले ही जमानत मिल गई और दूसरे लोगों को जमानत मिल रही है, लेकिन हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में कुछ लोग टॉम डिक एंड हैरी हैं, जैसे Arvind Kejriwal और हेमंत सोरेन, इन दोनों को जमानत नहीं मिल रही है। और खासकर उन्होंने जोर दिया था हेमंत सोरेन के ऊपर, क्योंकि हेमंत सोरेन उनके क्लाइंट हैं और Arvind Kejriwal अभिषेक मनु सिंघवी के क्लाइंट हैं। अब इन लोगों के बड़े-बड़े पॉलिटिकल क्लाइंट जिन्होंने करोड़ों करोड़ रुपए कमाए हैं, तो कुछ करोड़ तो इन लोगों को भी देंगे। और कपिल सिब्बल ने जब ये बयान दिया, उसके बाद जुडिशियरी में एक फिर से विवाद शुरू हो गया कि जमानत किसे मिलनी चाहिए और किसे नहीं मिलनी चाहिए, क्योंकि कपिल सिब्बल अभी सिर्फ एक राज्यसभा सांसद और सीनियर मोस्ट एडवोकेट नहीं है, बल्कि सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के प्रेसिडेंट इलेक्ट हुए हैं। और इसमें ये बड़ी भूमिका होती है सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के प्रेसिडेंट की, क्योंकि सारे वकील उनकी बात मानने को तैयार रहते हैं। और जब बार-बार ये सवाल उठा रहे हैं, जब पिछले दिनों सुप्रीम कोर्ट ने हेमंत सोरेन की जमानत याचिका रिजेक्ट कर दी थी, उस समय भी ये कपिल सिब्बल ने बार-बार यही कहा था कि Arvind Kejriwal को जब सुप्रीम कोर्ट से जमानत मिल सकती है, अंतरिम जमानत ही सही, तो फिर हेमंत सोरेन को क्यों नहीं मिल सकती है? क्योंकि हेमंत सोरेन भी अपनी पार्टी के सर्वे सर्वा है। Jharkhand Mukti Morcha ये दिल्ली की पार्टी Arvind Kejriwal की है तो झारखंड की पार्टी Jharkhand Mukti Morcha है। ऐसे में कपिल सिब्बल ने सुप्रीम कोर्ट में भी ये बात कही थी, लेकिन उस समय क्या हुआ था, उस समय सुप्रीम कोर्ट के जज इतने विवादों में घिर गए थे Arvind Kejriwal के अंतरिम जमानत को लेकर। अमित शाह तक ने कह दिया था कि लोग तो ये कह रहे हैं कि जज साहब चेहरा देखकर यानी सेलेक्टिव तरीके से बेल देते हैं।
और अभी यही फिलहाल सवाल खड़े हो रहे हैं कि चुनाव प्रचार के प्रचार के दौरान हेमंत सोरेन की तरफ से अंतरिम राहत की मांग की गई थी, लेकिन क्यों नहीं उस वक्त राहत मिली? इतनी जल्दी ऐसा क्या बदल गया कि हाईकोर्ट ने हेमंत सोरेन को राहत दे दी?
बिल्कुल बदला कुछ नहीं है, बदला एक ही है कि जमानत का, बेल का ये खेल चल रहा है, वो अलग-अलग कोर्ट में जजों के अपने विचार के आधार पर चल रहा है। ये कानून की बात नहीं समझते, बल्कि अपना सोचते हैं कि इसमें क्या किया जाना चाहिए। क्योंकि अगर देखा जाए तो हेमंत सोरेन के ऊपर भी पीएमएलए के तहत मुकदमा दर्ज हुआ है, ये मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट के तहत मुकदमा है और इसमें भी सारे नियम कानून वही लागू होते हैं जो Arvind Kejriwal, मनीष सिसोदिया या फिर पहले नवाब मलिक, अनिल देशमुख, छगन भुजबल जैसे नेताओं के ऊपर लागू होते थे, जिसे दो-दो साल तक जमानत नहीं मिली। और इस केस में अगर देखा जाए तो इस केस में तो हेमंत सोरेन के मामले में चार्जशीट भी दायर की जा चुकी है, कई आरोपी बनाए जा चुके हैं और हेमंत सोरेन की संपत्ति कुर्क की जा चुकी है। इसमें जज साहब को तो कोई कंफ्यूजन नहीं होगा कि ये जो साढ़े आठ एकड़ की जमीन हेमंत सोरेन ने कब्जा कर रखा था और उसमें भी रक्षा विभाग का जमीन और उसके लिए 31 करोड़ रुपए उसके मार्केट वैल्यू दिखाई गई, तो ये मुख्यमंत्री रहते हुए कैसे डीसी से मिलकर यानी डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर से मिलकर, वहां के पटवारी से मिलकर उस जमीन को कृषि भूमि घोषित किया, फिर उसके बाद कॉमर्शियल प्लॉट घोषित किया और इन लोगों ने पूरी क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी जो रची है उस मामले में तो चार्जशीट में एक एक बात कही गई है। और यही बात additional solicitor general SV Raju ने कोर्ट में कहा था कि देखिए कपिल सिब्बल साहब कह रहे हैं कि इनको जमानत दे दी जानी चाहिए, 5 महीना ये जेल में गुजार चुके हैं, लेकिन ये पीएमएलए के तहत तो इस प्रावधान को समझना चाहिए कि अगर ये पूर्व सीएम है, अभी सीएम नहीं है, लेकिन फिर भी इतने पावरफुल व्यक्ति हैं कि बाहर जाएंगे, अभी ट्रायल शुरू नहीं हुआ है और चार्जशीट दाखिल हो चुका है, जितने गवाह हैं, जितने आरोपी हैं और जो फाइल है अलग-अलग विभागों में, उन सबसे छेड़छाड़ कर सकते हैं, क्योंकि झारखंड में सरकार तो इन्हीं की है, झारखंड में सरकार किसी और की नहीं है। और जो सीएम अभी हैं वो भी हेमंत सोरेन के द्वारा नियुक्त किए गए सीएम है। हेमंत सोरेन सुपर सीएम कहलाएंगे अगर बाहर निकल जाएंगे तो। ऐसे में कम से कम इस बात पर ध्यान देना चाहिए कि ये इतने पावरफुल व्यक्ति को अगर बाहर भेजते हैं तो ट्रायल शुरू होने से पहले ही हमें जो सबूत इकट्ठा करना है वो सबूत इकट्ठा करने में परेशानी होगी। लेकिन जज साहब ये कहां सुनते हैं। आजकल जिस तरीके से Arvind Kejriwal की जमानत लोअर कोर्ट में दे दी गई। न्याय बिंदु ने यही कहा कि सारे चीजें ठीक है अपनी जगह पर, आप जबरदस्ती ने फंसाना चाहते हैं, ये पॉलिटिकल वेंडेटा हो सकता है। जो टिप्पणी उन्होंने की थी उसे दिल्ली हाई कोर्ट ने खारिज कर दिया। अब इसी तरीके से ये जो रंगे मुखोपाध्याय हैं, वहां के जज Jharkhand High Court के, उन्होंने 15 दिन तक फैसले को सुरक्षित रखा और 15 दिन के बाद उन्होंने जो देखा और समझा, उसके बाद क्या उन्हें लगा कि पीएमएलए के तहत जब जमानत देना मुश्किल काम होता है, सुप्रीम कोर्ट ने भी कई अपने फैसले में कह दिया है कि जब तक सेक्शन 45, सेक्शन 70 को पूरी तरीके से देख न लिया जाए और ईडी के वकील, ईडी की तरफ से जो भी वकील आए हैं उनको सेटिस्फाई नहीं कर दिया जाए, वो जब तक ये ना कह दें कि इनके जमानत देने से इन्वेस्टिगेशन प्रभावित नहीं होगी, तब तक जमानत नहीं मिल सकता। जमानत तभी मिल सकता है जबकि ये मैक्सिमम पनिशमेंट जो इसमें घोषित किया गया है, यानी कि 7 साल का मैक्सिमम पनिशमेंट है, और अगर कोई व्यक्ति 3.5 साल तक जेल के अंदर है और उनका ट्रायल नहीं हो रहा है, वो आरोप है जो दोष में नहीं तब्दील हो रहा है, तो ऐसी स्थिति में 3.5 साल के बाद उन्हें जमानत दी जा सकती है और यह भी ईडी के ऊपर डिपेंड करता है। तो जब इतने कड़े कानून हैं, इतनी धाराएं लगी हुई है, और फिर इसे सुप्रीम कोर्ट तक ने कहा है कि जो इकोनॉमिक ऑफेंस है, आर्थिक अपराध है, वो किसी मर्डर से भी ज्यादा खतरनाक है, क्योंकि उससे तो एक व्यक्ति, एक परिवार प्रभावित होता है। किसी का मर्डर किया जाता है उससे वो व्यक्ति और उसका परिवार प्रभावित होगा, लेकिन जिस तरीके से एक घपले घोटाले भ्रष्टाचार किए जाते हैं, अर्थव्यवस्था का इतना बड़ा नुकसान होता है जिससे हजारों लाखों लोग प्रभावित होते हैं, और इस मामले को मर्डर से ज्यादा खतरनाक बनाया जाता है। तो ऐसे में इन लोगों को समझना चाहिए कि जो बेल देते हैं, जमानत देते हैं, वो क्लाइंट यानी कि जो आरोपी है और आरोपी का जो वकील है, इन दोनों को चेहरा देख के नहीं देना चाहिए। कपिल सिब्बल सबसे परेशान वकील अभी के समय में दिख रहे थे। कुछ दिनों पहले तक कपिल सिब्बल के पास जितने मुकदमे आते थे सब में कहीं ना कहीं सुप्रीम कोर्ट से या हाई कोर्ट से जीत मिल जाती थी। लेकिन इस बीच क्या हुआ कि जब अभिषेक मनु सिंघवी आगे बढ़े, अभिषेक मनु सिंघवी के पास पॉलिटिकल क्लाइंट आए और इन लोगों का जो सेटिंग समझ में आया, जैसे कि रोस्टर बनता है, बेंच बनते हैं, और उसके बाद इन लोगों को लगता है कि ये जज हैं जो हमारी बात सुन पाएंगे, और बात सुनने का मतलब क्या होता है, ये तो सब लोग आजकल सोशल मीडिया पर भी बात करते हैं।
लेकिन सर अभी भी कपिल सिब्बल की जीत पे संशय बना हुआ है, क्योंकि जैसे ही बेल की खबर आई ईडी तुरंत सुप्रीम कोर्ट चली गई है। अब क्या लगता है सुप्रीम कोर्ट में क्या होगा, ईडी को जीत मिलेगी या हेमंत सोरेन की जीत हो जाएगी?
देखिए, जो लगता है अभी तक जो प्रोसीडिंग हुआ है और जैसा Arvind Kejriwal के मामले में भी हुआ, क्योंकि ये केस दोनों सेम दिखाई पड़ रहा है, भले ही वो लोअर कोर्ट था, ये हाई कोर्ट है, यहां भी एक सिंगल जज की बेंच थी, और जब ईडी ने कहा कि 24 घंटे के लिए जमानत पर स्टे लगा दीजिए, 24 घंटा हमें मौका दीजिए जिसमें या तो हम डबल बेंच में अप्लाई कर सकें, अपील कर सकें, या फिर हम सुप्रीम कोर्ट जा सकें। लेकिन ठीक उसी तरीके से जैसे जज न्याय बिंदु ने किया था कि नहीं नहीं इसकी कोई जरूरत नहीं है, सीधे इनको जेल से बाहर निकालो, उसी तरीके से रंगेब मुखोपाध्याय ने किया कि नहीं कोई जरूरत नहीं है 24 घंटे का स्टे लगाने का, पचास पचास हजार रुपए के दो मुचलके यानी 1 लाख रुपया। जिस व्यक्ति ने 31 करोड़ रुपए डकार लिए हैं और जिसके ऊपर इसके अलावा कई और चार्जेज करप्शन के हैं, ऐसा नहीं है कि एकमात्र यही इनके ऊपर करप्शन का चार्ज है, इसके ऊपर तो कोल घोटाले का भी चार्ज है, स्टोन माइनिंग का भी चार्ज है। स्टोन माइनिंग में जिस तरीके से हेमंत सोरेन ने अपनी कंपनी को ठेके दिए, अपनी कंपनी के ठेकेदार के साथ-साथ उन माफियाओं के साथ साठगांठ की जो कि दूसरे कंपनियों, जो स्टोन माइनिंग की कंपनी है, उन लोगों को धमकी देकर उससे लेवी वसूलते थे। रेलवे मिनिस्ट्री भी इस पर पूरी रिपोर्ट दे चुकी है कि कैसे वहां से कितना टन कोयला या स्टोन माइनिंग चलता था, गिट्टी चलते थे और इसके बीच में कहां गायब हो जाता था, ये पूरी रिपोर्ट भी अभी सामने में है। तो इसलिए जो बार-बार करप्शन के चार्जेज में फंसा हुआ है उस व्यक्ति को आप बाहर निकालने के लिए अचानक से जमानत दे देते हैं और उसमें भी पंद्रह-पंद्रह दिन तक फैसला सुरक्षित रखने के बाद, जिसमें जिस वकील ने इनको डिफेंड किया है वो वकील बाहर निकलकर बार-बार मीडिया के सामने कहता है कि हमारे क्लाइंट को जमानत नहीं मिल रही है, ये जजों के ऊपर सवाल है कि ये लोग सेलेक्टिव तरीके से जमानत देते हैं। इसका मतलब कि जज साहब कपिल सिब्बल के प्रेशर में आ गए, पॉलिटिकल प्रेशर झेल चुके हैं। जैसा कि सीजेआई चंद्रचूड़ ने पिछले दिनों ऑक्सफोर्ड यूनियन की एक मीटिंग में कहा कि हम लोग पॉलिटिकल प्रेशर नहीं झेलते हैं, हमने 24 साल के अपने कैरियर में कोई ऐसा फैसला नहीं दिया जिसके कारण पॉलिटिकल प्रेशर हो, लेकिन सोसाइटल प्रेशर हमारे ऊपर रहता है। ये कौन सा प्रेशर इस जज साहब के पास रहा, सोसाइटल या फिर पॉलिटिकल या फिर वकीलों का प्रेशर, जिसके कारण कपिल सिब्बल के इतना बोलने के बाद हेमंत सोरेन को जमानत मिल जाती है, जो पिछले 5 महीनों से लोअर कोर्ट से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक जमानत की अर्जी दे चुके थे और सुप्रीम कोर्ट से तो डांट पड़ने के बाद इन्होंने खुद ही विड्रा कर लिया था कि अब हम जमानत सुप्रीम कोर्ट से नहीं, हम निचली अदालत से आगे बढ़ेंगे। इसलिए ये बेल का खेल जो चल रहा है उस पर अब सुप्रीम कोर्ट के ऊपर नजर टिकी है कि ईडी की बातें सुनती है कि नहीं, वहां के जज ये मानते हैं कि नहीं कि ये बेल भी उसी तरीके से सेटिंग का बेल है जैसे कि Arvind Kejriwal का था।
धन्यवाद सर जानकारी के लिए। तो जिस तरह से Arvind Kejriwal के बेल को लेकर सवाल खड़े हुए थे, ठीक उसी तरह हेमंत सोरेन को जो जमानत मिली है झारखंड के हाईकोर्ट की तरफ से, उसको लेकर भी सवाल खड़े हो रहे हैं। हालांकि इसके पहले भी हेमंत सोरेन की तरफ से कई बार बेल एप्लीकेशन दायर की गई थी, जमानत याचिका पर कई बार सुनवाई हुई, लेकिन कहीं से भी हेमंत सोरेन को राहत नहीं मिली थी। चुनाव प्रचार के लिए भी वो बाहर आना चाहते थे, लेकिन पहले राहत नहीं मिली, लेकिन अब हाईकोर्ट ने अपने फैसले में बड़ी राहत दे दी है। सुनवाई काफी दिन पहले हो चुकी थी, हाईकोर्ट ने अपना फैसला सुरक्षित रख लिया था और करीब पंद्रह दिन के बाद हाईकोर्ट की तरफ से यह बड़ा फैसला आ गया है। हालांकि अभी भी हेमंत सोरेन जेल से बाहर आएंगे या नहीं, इसको लेकर सस्पेंस इसलिए भी बना हुआ है क्योंकि बेल मिलते ही तुरंत ईडी जो है वो सुप्रीम कोर्ट पहुंच गई है। अब देखना होगा कि सुप्रीम कोर्ट में क्या कुछ होता है। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन रवि के साथ मैं पूजा, capital TV.